Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. देखिए साउंड प्रोपोगेशन नया चैप्टर है। अब इसमें हम साउंड के अलग अलग एरियाज़ के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि साउंड की ये वाली जो ब्रांच निकली हुई है इसके में इसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए क्या लिखा है, sound is a disturbance. Sound is a disturbance. Sound क्या होता है? एक प्रकार की एनर्जी होती है जो ट्रेवल करती है, समझ गए ना। Sound is a energy, sound is a energy. जैसे जब हम बोलते हैं तो साउंड एनर्जी हमारे मुंह से निकलती है और आपके कानों तक जाती है और फिर आपके कान में हियरिंग सेंसेशन उत्पन्न करती है। ओके, तो साउंड दो प्रकार का होता है। Sound is a basically is a disturbance, sound is basically a disturbance. जब हम मीडियम के पार्टिकल को एक डिस्टर्बेंस देते हैं, जैसे ये मीडियम का पार्टिकल है, ये हमने एक डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दिया, मीडियम के पार्टिकल अलग अलग तरीके से डिस्टर्ब हो गए, तो एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी जनरेट कर दी उन लोगों ने पार्टिकलों की, और वो पार्टिकल जिस फ्रिक्वेंसी से चले वो आकर हमारे ईयर ड्रम में टकराते हैं, तो अलग अलग फ्रिक्वेंसी अलग अलग तरीके का साउंड बनाती है। क्या बनाती है? अलग तरीके का साउंड। जैसे आपने एक साउंड क्रिएट किया मुंह से, इस तरीके का साउंड, तो इस, इस डिस्टर्बेंस ने क्या जनरेट करी? एक फ्रिक्वेंसी जनरेट करी, और उस फ्रिक्वेंसी से वाइब्रेट होने वाले पार्टिकल जो हैं, उस फ्रिक्वेंसी से वाइब्रेट होने वाले पार्टिकल हमारे कानों के ईयर ड्रम में जा करके अलग अलग तरीके की साउंड की सेंसेशन पैदा करते हैं। ओके, तो देखिए डिस्टर्बेंस दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं नॉन पीरियोडिक, एक होते हैं क्या? नॉन पीरियोडिक। नॉन पीरियोडिक मतलब जो बार बार रिपीट नहीं होते हैं। जैसे यहाँ पर बच्चे बातें कर रहे हैं या जो लोग भी बातें होती हैं थोड़ी बहुत, या किसी चीज़ की गिरने की आवाज़, टूटने की आवाज़, वो चीज़ बार बार रिपीट नहीं होती, तो उसको हम बोलते हैं नॉन पीरियोडिक। तो नॉन पीरियोडिक साउंड जो होता है उसको बोलते हैं नॉइस। क्या बोलते हैं? तो जो नॉन पीरियोडिक साउंड हुआ करता है उसको बोलते हैं नॉइस। नॉइस यानी कि शोर। बट पीरियोडिक नॉइस जो एक समय के बाद वापस अपने आप को रिपीट करता है, जैसे आपने एम्बुलेंस की आवाज़ सुनी होगी, to do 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 टेढ़ा टेढ़ा, है ना। तो ये जो साउंड हुआ करता है क्या करता है? पीरियोडिक होता है, मतलब एक, एक समय के बाद अपने आप को बार बार रिपीट करता है। तो इस प्रकार के साउंड को हम क्या बोलते हैं? म्यूजिक। तो दो प्रकार के साउंड हो गए, एक हो गया पीरियोडिक, एक होगा नॉन पीरियोडिक। अब देखिए <coughs> साउंड का प्रोपोगेशन। तो साउंड का प्रोपोगेशन तीनों प्रकार के मीडियम में होता है। देखिए इस तरफ लिखा है साउंड प्रोपोगेशन, मतलब साउंड ट्रेवल कहाँ कहाँ पर करता है, कैसे करता है। तो साउंड का सबसे बढ़िया प्रोपोगेशन होता है सॉलिड में। क्या होता है सबसे ज़्यादा? सॉलिड में। क्यों होता है बेटा सॉलिड में साउंड का प्रोपोगेशन? क्योंकि साउंड सॉलिड में जो पार्टिकल होते हैं सबसे ज़्यादा पास पास में हुआ करते हैं, सबसे ज़्यादा पास पास में। तो पास पास में पार्टिकल होंगे तो एक दूसरे को जर्क लगाएंगे, और जर्क लगाने की वजह से साउंड वेव प्रोपोगेट होती है। सॉलिड के बाद किस में होता है प्रोपोगेशन बढ़िया? लिक्विड में। और साउंड का सबसे कम प्रोपोगेशन, सबसे गंदा प्रोपोगेशन किस में होता है? गैस में, है ना। सॉलिड लिक्विड गैस, तो सबसे अच्छा सॉलिड में, फिर लिक्विड में, फिर गैस में। तो ये हो गई किसकी बात? साउंड प्रोपोगेशन की। अब आइए हम इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं बच्चों। तो इंस्ट्रूमेंट भी कई तरीके के आपने देखे होंगे। इंस्ट्रूमेंट, साउंड इंस्ट्रूमेंट आपने देखे होंगे, बजाने वाले बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं, वाद्य यंत्र जिसको हिंदी बोलते हैं। आपने तबला देखा होगा, ओके। तो तबले के ऊपर क्या रहती है? मेम्ब्रेन रहती है। क्या रहती है? मेम्ब्रेन, ओके। आपने सितार देखा होगा, सितार के बाद आपने गिटार देखा होगा, गिटार के बाद आपने वायलिन देखा होगा। तो इन सब में क्या रहती है? एक खिंची हुई डोरी रहती है, उसको स्ट्रिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
स्ट्रिंग। तो आपके पास अलग अलग तरीके के इंस्ट्रूमेंट हुआ करते हैं। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट। स्ट्रिंग्ड मतलब जिनमें तार होती है। तो तार वाले इंस्ट्रूमेंट कौन कौन से होते हैं? एक वायलिन होते हैं और क्या होते हैं? सितार। वायलिन और सितार। तार वाले हो गए वायलिन और सितार। अगला कौन सा है? देखिए परकशन इंस्ट्रूमेंट, इसको बोलते हैं परकशन इंस्ट्रूमेंट। तो परकशन इंस्ट्रूमेंट जो हुआ करते हैं, इसमें परकशन इंस्ट्रूमेंट में कौन कौन से? तबला एंड ढोलक, जिनमें एक लेयर बनी होती है, एक फिल्म लगी होती है बा, बाजू में, ओके, एक मेम्ब्रेन लगी होती है, है ना, उसको अपन बोलते हैं दो तरीके, तबला और ढोलक। फिर इसके बाद विंड इंस्ट्रूमेंट, मतलब जो विंड से काम करते हैं उसको बोलते हैं विंड इंस्ट्रूमेंट। तो विंड इंस्ट्रूमेंट में देखिए फ्लूट है यानी बांसुरी है, शहनाई है, ट्रम्पेट, पोंपो जो शादी वगैरह में बजता है, ओके। और फिर इसके बाद है रीज इंस्ट्रूमेंट। रीज इंस्ट्रूमेंट मतलब जो सांस की मदद से बजाए जाते हैं, ओके, या हवा को हवा को कंट्रोल करके, हवा के होल्स वगैरह को कंट्रोल करके बनाए जाते हैं, उनको हम बोलते हैं। जैसे माउथ ऑर्गन हो गया और हारमोनियम जो हो गई, ओके, वो हवा के प्रेशर को कंट्रोल करके बनाए जाते हैं, उनको हम बोलते हैं रीज इंस्ट्रूमेंट। बोलो क्लियर हो गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो इसमें लाइन है वो है क्या, ये वाली लाइन है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड। कैरेक्टर मतलब साउंड की प्रॉपर्टीज बता रहे हैं अपन कि साउंड की प्रॉपर्टी कौन कौन सी हुआ करती है। तो number one, sound is a form of energy, मैंने बता दिया साउंड एनर्जी का फॉर्म है, produce by vibrating object. Sound कैसे क्रिएट होता है? वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट। आपने मच्छर देखा होगा, मच्छर जब हमारे कान के बगल से निकलता है तो पिन की आवाज़ आती है, या साउंड भुन भुन की आवाज़ आती है। क्यों आती है? क्योंकि मच्छर के जब पंख होते हैं बहुत तेज़ी से वाइब्रेट करते हैं, और वो जो आपको आवाज़ सुनने को मिलती है वो मच्छर के पंख के वाइब्रेशन की है। किसकी है?
पंख वाइब्रेशन
पंखों के वाइब्रेशन की। Because जब मच्छर वाइब्रेट करता है इतनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी से, बहुत ज़ोर ज़ोर से, तो क्या क्रिएट करता है? साउंड वेव क्रिएट करता है। वो साउंड वेव हमको सुनाई देता है। ओके, अब बात करते हैं वाइब्रेशन किसे कहते हैं। देखो वाइब्रेशन का मतलब क्या होता है, अगर आपके पास कोई पार्टिकल है और वो अपनी, ये आपकी फिक्स पोजीशन है, ओके, जैसे मान लीजिए ये पार्टिकल की एक सेंटर वाली पोजीशन होती है, इसको बोलते हैं मीन पोजीशन। क्या बोलते हैं? मीन पोजीशन। और अगर वो अपने मीन पोजीशन के आजू बाजू मूव किया करता है, left right left right left right, okay, so इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं मीन पोजीशन के आजू बाजू अगर कोई वाइब्रेट करता है तो इसको हम बोलते हैं वाइब्रेशन। क्या बोलते हैं इसको? वाइब्रेशन। तो ये मीन पोजीशन मतलब सेंटर पोजीशन हो गई। अब इसके आजू बाजू यदि कोई पार्टिकल मूव करेगा तो इसको हम क्या बोलते हैं? वाइब्रेटिंग बॉडी। क्या बोलते हैं? सो टू एंड, और इसके इस इस तरीके का जो मोशन होता है इधर और इधर वाला, आजू बाजू वाला, एक अपनी सेंटर पोजीशन के आसपास, मतलब इधर और इधर जो मोशन होता है, इसको हम फिजिक्स में बोलते हैं टू एंड फ्रो मोशन। क्या बोलते हैं इसको? To and fro motion. तो लिखा है to and fro motion body, और टू एंड फ्रो मोशन करने वाली बॉडी को हम बोलते हैं वाइब्रेटिंग बॉडी। कौन सी बॉडी बोलते हैं? वाइब्रेटिंग बॉडी। अगला है जो साउंड होता है, ओके, <clears throat> आपके पास जो साउंड होता है, जैसे हम बोल रहे हैं, मुंह से मेरी आवाज़ निकल रही है, अगर इस कमरे की सारी हवा निकाल दी जाए तो मेरा मुंह तो चलता रहेगा मगर आपको मेरी आवाज़ नहीं पहुंचेगी, आपको मेरी आवाज़ नहीं पहुंचेगी। मतलब साउंड वेव को जाने के लिए एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक किसकी जरूरत होती है? मीडियम की, है ना। और तो मीडियम के बगैर में साउंड नहीं जा पाएगा, क्योंकि हम लोग जो वेव बोलते हैं sound wave, sound wave medium में ट्रेवल करती है, और ऐसी वेव्स जिनको मीडियम की ज़रूरत होती है साउंड, ऐसी वेव्स को बोलते हैं मटेरियल वेव। कौन सी वेव बोलते हैं? मटेरियल वेव।
हाँ अगला देखिए, अब बात करते हैं टाइप ऑफ साउंड की, कि साउंड के टाइप्स कितने प्रकार के हुआ करते हैं। ये देखिए टाइप्स ऑफ साउंड की ये ब्रांच गई हुई है। तो टाइप्स ऑफ साउंड की जो होती है ultrasonic, infrasonic and audible sound, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अल्ट्रासोनिक, इंफ्रासोनिक और ऑडिबल साउंड, इनकी सबकी फ्रिक्वेंसी आप याद कर लीजिए। जो हम सुन सकते हैं ऑडिबल साउंड ट्वेंटी हर्ट्ज से लेकर के ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक का होता है। जो इंफ्रासोनिक होता है, ओके, जो नहीं सुना जा सकता है, वो होता है less than twenty hertz, less than twenty hertz मतलब इसकी फ्रिक्वेंसी बहुत ही कम होती है, लेस देन ट्वेंटी हर्ट्ज में हमको सुनाई नहीं देगा। और जो अल्ट्रासोनिक साउंड होता है उसकी फ्रिक्वेंसी होती है कितनी, ट्वेंटी हर्ट्ज से ज़्यादा, मतलब मोर देन ट्वेंटी हर्ट्ज। तो ये इंफ्रासोनिक है, इंफ्रा मतलब ज़्यादा, ओके सॉरी अल्ट्रा मतलब ज़्यादा और इंफ्रा मतलब कम, अल्ट्रा मतलब ज़्यादा और इंफ्रा मतलब कम। तो अल्ट्रासोनिक जो तरंगें होती हैं, जो वेव्स होती हैं, जो साउंड होती हैं, उनकी जो फ्रिक्वेंसी होती है वो कितनी होती है, ट्वेंटी हर्ट्ज से ज़्यादा। तो ये हमको नहीं सुनाई दे सकती हैं और ये भी हमको नहीं सुनाई दे सकती है इंफ्रासोनिक। हम केवल हमारे कान किन फ्रिक्वेंसीज़ के लिए सेंसिबल हैं, जो ट्वेंटी हर्ट्ज से लेकर के ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज, यानी कि इसको ट्वेंटी किलो हर्ट्ज भी बोल सकते हैं या आप ट्वेंटी थाउजेंड बोल दें, तो ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज इनके लिए हमारे कान जो है इनके लिए रिस्पॉन्स करते हैं। बाकी तरंगों के लिए हमारे कान रिस्पॉन्स नहीं करते हैं, हमारे कानों को समझ में ही नहीं आएगा। ओके, अब बात करते हैं कि quality of sound. Okay, quality of sound क्या होता है। देखिए क्वालिटी ऑफ साउंड में सबसे बड़ी बात होती है लाउडनेस। क्या होती है? लाउडनेस। आपको कहते हैं म्यूजिक का वॉल्यूम बढ़ा दो, तो जब भी आप कहते हैं वॉल्यूम बढ़ा दो तो वॉल्यूम बढ़ाने का मतलब आप क्या बढ़ाते हैं, साउंड वेव का एम्पलीट्यूड बढ़ाते हैं। क्या बढ़ाते हैं? एम्पलीट्यूड। एक डायग्राम से देखिए एम्पलीट्यूड का मतलब क्या होता है। ओके, ये देखिए आपके पास में कोई साउंड वेव है, ये मान लो इस तरीके का इसका एम्पलीट्यूड है, छोटा है अभी एम्पलीट्यूड। ओके, अगर आप इसी वेव को इतना बड़ा कर दें, ये देखिए, तो आपने क्या कह दिया, मतलब इस वेव का आपने एम्पलीट्यूड बढ़ा दिया। तो ये जो सेंटर से सबसे बड़ी हाइट होती है इसको बोलते हैं एम्पलीट्यूड। सिग्नल की हाइट को क्या बोलते हैं? एम्पलीट्यूड। तो अगर एम्पलीट्यूड लो होगा तो साउंड का गाने में वॉल्यूम कम होगा। ओके, लो एम्पलीट्यूड में लो वॉल्यूम चलेगा और हाई एम्पलीट्यूड में वॉल्यूम बहुत तेज होगा। मतलब आपके कानों में जो साउंड तेज दिखाने वाली इवेंट होती है वो एक्चुअली एम्पलीट्यूड की वजह से हुआ करती है। बोलो क्लियर हो गया? तो मैंने आपको क्या बता दिया, एम्पलीट्यूड। <clears throat> ओके, तो लाउडनेस हो गया। अब इसके बाद है टिम्बर एंड पिच। आपने देखा होगा कुछ आवाज़ आपको पिच, पिच मतलब कि, पिच मतलब कि एक तरीके से फ्रिक्वेंसी अगर तेज है, फ्रिक्वेंसी अगर तेज है। आपने देखा होगा कि आ, कोई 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 गाना आपने देखा होगा आजकल वो जो मतलब यूट्यूब में जब आप गाना बजाते हो तो वो देखे होंगे वो छोटे से चूहे रहते हैं, तीन चार चूहे, और या आपने टॉकिंग टॉम की आवाज़ सुनी होगी, आप जो बोलते हो उसको वो रिपीट करके बोलता है, है ना। अब आपकी आवाज़ रहती, आपके शब्द रहते हैं, मगर वो उसी आवाज़ को दूसरे तरीके से कन्वर्ट करके भेजता है। सुना आपने कभी?
तो उसमें वो जो आवाज़ हुआ करती है उसकी फ्रिक्वेंसी हाई होती है। क्या होती है? हाई, क्योंकि उसकी आवाज़ बहुत पतली होती है। तो ये जान लीजिए कि जो आवाज़ जितनी ज़्यादा पतली होगी उसकी फ्रिक्वेंसी यानी कि पिच उतनी ज़्यादा क्या होगी? हाई होगी। क्लियर हुआ? और जो आवाज़ जितनी ज़्यादा मोटी होगी उसकी पिच यानी फ्रिक्वेंसी उतनी क्या होगी? कम होगी। ओके, देन इसके बाद एक और फैक्टर होता है टिम्बर। टिम्बर मतलब कि क्वालिटी, साउंड की क्वालिटी हुआ करती है एक तरीके की। हम्म, तो टिम्बर जो होता है वो टिम्बर की वजह से साउंड अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग क्वालिटी का साउंड इस्तेमाल किया जाता है। अभी इस पर डिटेल पर बात करेंगे जब हम एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर लेंगे तब इस पर बात कर लेंगे। चलिए ये हो गई। अब बात करते हैं नॉइस पोल्यूशन। तो भाई नॉइस पोल्यूशन तो आप जानते हैं कि क्या होता है, अत्यधिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी आता है नॉइस पोल्यूशन क्या है। तो आप जानते हैं कि अनवांटेड नॉइस जब बढ़ जाती है, जैसे आप घर में पढ़ रहे हैं बट बेवजह आजकल गाड़ियाँ निकल रही हैं, अनाउंसमेंट हो रहा है, है ना, तो ये सब पोल्यूशन जो होता है नॉइस पोल्यूशन कहलाता है। तो नॉइस पोल्यूशन देखिए क्या होता है, नॉइस पोल्यूशन की वजह से क्यों क्यों वजह से होता है। Number one, following traffic rule. Okay, तो <clears throat> टेलीविज़न, यस, तो पहले ये कॉजेस नीचे है। कॉजेस देखिए, कॉजेस मतलब इसको क्रिएट करने वाले तरीके। Okay, honking, television and sound producing gadgets. तो हॉकिंग का मुझे पता नहीं है, शायद इसका हॉर्न बजाने का अननेसेसरी का मीनिंग होगा। ओके, और टेलीविज़न मतलब आप जानते हैं कि टीवी वगैरह घर में चलती है, मतलब घर में तो आजकल यदि मान लीजिए दो तीन टीवी हैं, बच्चे अलग देख रहे हैं, बड़े अलग देख रहे हैं, तो एक अलग तरीके की नॉइस होगी। कोई घर में दो चार बच्चे मोबाइल चला रहे हैं तो ये एक नॉइस प्रोड्यूशन हो जाता है, नॉइस पोल्यूशन। टेलीविज़न चलते हैं। ओके, साउंड प्रोड्यूसिंग गैजेट, लगभग सारे गैजेट साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं। अभी हमारे घर के बगल में देखो कहीं ड्रिल हो रही है और ड्रिल का साउंड आ रहा है। ओके, तो उस साउंड की हमें ज़रूरत नहीं, बल्कि वो साउंड हमें क्या कर रहा है, इरिटेट कर रहा है। कर रहा है कि नहीं कर रहा है, है ना। यहाँ पे क्लासेस चल रही हैं मगर वो साउंड हमें इरिटेट कर रहा है, तो ये कौन सा पोल्यूशन है, साउंड पॉल्यूशन है, ठीक है ना। अब साउंड पोल्यूशन को मेजर्स यानी कि इसको कम करने के तरीके, तो इसको कम करने के तरीके हैं कि आप ट्रैफिक रूल को फॉलो करें। ट्रैफिक रूल को फॉलो करने का मतलब ये है कि अगर आप ट्रैफिक रूल को फॉलो करेंगे तो लोग अननेसेसरी जो है हॉर्न वगैरह नहीं बजाएंगे, है ना, जाम वगैरह नहीं लगेगा तो हॉर्न नहीं बजाएंगे। देन इसके बाद गवर्नमेंटल मेजर्स, मतलब गवर्नमेंट जो है इस चीज़ को कंट्रोल कर सकती है। लाइक अभी एग्जाम आने वाले हैं तो गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेना चाहिए कि इस समय खास तौर से बड़े बड़े लाउड स्पीकर पर क्या लग जानी चाहिए, रोक लगना चाहिए, जिससे कि बच्चे परेशान ना हो, है ना। इससे क्या होता है कि मान लीजिए आपके घर के बाजू में कोई भी गाड़ी आती है लाउड स्पीकर लगाए हुए, तो बच्चे डिस्टर्ब हो जाते हैं, पढ़ते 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 उनका डिस्ट्रैक्शन हो जाता है, इसलिए उनको नहीं चला। अगला प्लांटिंग ट्रीज, जी हाँ, साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं प्लांट। प्लांट क्या करते हैं, साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं, इसलिए ट्रीज को अधिक से अधिक प्लांट करो तो साउंड एब्जॉर्ब हो जाएगा। अगले बात इसके बाद साइलेंट डिवाइसेस। साइलेंट डिवाइसेस तो आपने देखा होगा कुछ यंग होते हैं वो लोग अपने आ, मतलब गाड़ियों की साइलेंसर निकलवा लेते हैं, जिससे कि उनकी गाड़ी बुलेट स्पेशली बहुत ज़ोरदार आवाज़ करती है और उन्हें बहुत ज़्यादा ही चैलेंजिंग लगता, मज़ा आता है। बट इस पर कठोर मेजर्स होने चाहिए गवर्नमेंट के, ऐसे गाड़ियों को बैन कर देना चाहिए। ओके, इन एयरक्राफ्ट इंजन व्हीकल्स, तो हमारे एरिया में तो एयरक्राफ्ट इतनी ऊंचाई पर उड़ते हैं कि हमको उनका साउंड महसूस नहीं होता है, परंतु जो लोग एयरपोर्ट के पास में रहते हैं उनसे पूछो, उनके सिर के ऊपर से, घर के ऊपर से हज़ारों प्लेन दिन भर उतरा करते हैं और उसका कोई उपाय भी नहीं होता, तो परेशान होते रहते हैं कि दिन भर प्लेन ऊपर से निकलता है। ओके, क्लियर हो गया। तो एयरक्राफ्ट के इंजन को भी, इंजन की वजह से भी बहुत शोर की आवाज़ आती है, परंतु उसको कंट्रोल तो नहीं कर सकते अपन क्योंकि एयरक्राफ्ट है, उड़ेगा तो आवाज़ तो आएगी। ओके डन, क्लियर हो गया। अब आइए बात करते हैं organ involves in sound production. हमारे कान में जो और ए, हमारे कान में जो साउंड को प्रोडक्शन नहीं बोलेंगे, यहाँ पे रिसेप्शन बोलेंगे। साउंड को रिसीव करने के लिए जो ऑर्गन हुआ करते हैं वो कौन कौन से हैं देखिए। इसमें आपको वैसे ह्यूमन ईयर का डायग्राम आपकी बुक में जो बना हुआ है एनसीईआरटी में उसको देखना चाहिए, तब आपको ये समझ में आएगा। ओके डन, बाद में देख लेंगे। तो देखिए इसमें आउटर ईयर होता है, मिडिल ईयर होता है, इनर ईयर होता है, ईयर ड्रम यानी कान का पर्दा होता है, और विंड पाइप एंड लर्निक्स। देखो भाई ये ऊपर वाले जो चीज़ें हैं, ये ऊपर वाली जो चीज़ें हैं ये कान की पार्ट है। ओके, ये ऊपर वाली जो चीज़ें हैं वो कान की पार्ट है, मतलब जो सुनने के लिए। और विंड पाइप और लर्निक्स जो है ये गले के पार्ट है, मतलब बोलने के लिए। ओके, अब इनके फंक्शन देख लीजिए। आउटर ईयर में has canal at end, okay, and sound waves pan through canal, set of three bones, middle ear जो होता है सेट ऑफ थ्री बोन्स होता है, and attain attain to ear drum. Then इसके बाद देखिए जो uh, आपका इनर ईयर का करता है, receive vibrations from the middle ear and change to nerve impulse. हाँ ये इंपॉर्टेंट है इनर ईयर का पार्ट कि ये सिग्नल को रिसीव करता है और फाइनली जा करके उसको ब्रेन के लिए सिग्नल में बदल देता है, change them to nerve impulse, impulse की फॉर्म में बदल देता है, मतलब सिग्नल बदल देता है और वो सिग्नल फाइनली रिसीव हो जाता है किसको, ब्रेन को। ओके, तो ये वाला पार्ट हो गया। अब इसके बाद एक और लास्ट पार्ट बनता है, वो भी देख लीजिए। देखिए लास्ट पार्ट में आपको साउंड के बारे में बताया गया कि एक साउंड के अंदर होता क्या क्या है। देखिए साउंड के अंदर सबसे पहली चीज़ होती है एम्पलीट्यूड। साउंड के अंदर सबसे पहली होती है क्या, एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड मतलब कि साउंड जब ट्रेवल करता है तो मैक्सिमम कितना डिस्प्लेसमेंट करता है अपनी पोजीशन से, अपनी मीन पोजीशन से कितना डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करता है ज़्यादा से ज़्यादा। जैसे कोई ये वेव है तो ये वेव देखिए अपनी पोजीशन से जितना ज़्यादा ट्रेवल करती है ऊपर और नीचे, इसको बोलते हैं मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट इसे बोले जाते हैं। ये साउंड वेव का क्या कहलाता है, एम्पलीट्यूड। तो ये है साउंड वेव का एम्पलीट्यूड। ओके, देन इसके बाद देखिए इसे डिनोटेड डेसिग्नेटेड बाई ए, इसको कैपिटल ए से डिनोट करते हैं, and its unit is metre. इसको किसमें मेजर करते हैं, मीटर में, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट है। देन इसके बाद टाइम पीरियड। देखिए टाइम पीरियड क्या होता है, साउंड की कोई एक वेव है वो अपना एक वाइब्रेशन कंप्लीट करने में जितना समय लगाती है। ये देखिए वेव यहाँ से स्टार्ट हुई और यहाँ पर क्या हो गई, फिनिश हो गई। ये जितना टाइम लगाएगी एक वाइब्रेशन को कंप्लीट करने में, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम एक टाइम पीरियड।
इसको हम बोलेंगे एक टाइम पीरियड, ठीक है ना। Time taken to complete one oscillation is called time period and designated by capital T. इसकी यूनिट क्या होती है? सेकंड में होती है। नेक्स्ट है फ्रिक्वेंसी। नेक्स्ट क्या है? फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी का मतलब क्या होता है? कोई साउंड वेव एक सेकंड में जितने वाइब्रेशन कर रही है। ये देखिए वाइब्रेशंस आपको दिख रहे हैं, एक कंप्लीट वाइब्रेशन बनाऊं मैं, ये देखिए ये है एक कंप्लीट वाइब्रेशन, ये शुरू हुई ज़िंदगी इसकी और यहाँ पर आकर के ख़त्म हो गई। ये इसका एक वाइब्रेशन है। एक सेकंड में जितने वाइब्रेशन कोई वेव करती है उसको हम बोलते हैं उसकी फ्रिक्वेंसी। लिखा हुआ है number of vibration in one second, और इसको हम किससे डिनोट करते हैं? या तो एफ से या तो एन से, या तो एफ से या तो एन से। फ्रिक्वेंसी की यूनिट याद कर लीजिए, हर्ट्ज है। फ्रिक्वेंसी की यूनिट क्या क्या है? हर्ट्ज है। ओके, देन इसके बाद आता है लास्ट वेवलेंथ। तो वेवलेंथ क्या होती है? देखिए साउंड की एक वेव की लंबाई, साउंड यहाँ से चला और ये साउंड की एक वेव कंप्लीट हो गई। इधर देखिए स्क्रीन पे साउंड यहाँ से चला और साउंड की ये एक वेव यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट हो गई। साउंड ने एक वेव ट्रेवल करने में जितनी लेंथ ट्रेवल करी है मीडियम में, साउंड की एक वेव के लिए साउंड ने कितनी लेंथ ट्रेवल करी उसको हम क्या बोलते हैं? वेव लेंथ। क्या बोलते हैं इसको? वेव लेंथ। मतलब साउंड की वन वेव की लेंथ is called wavelength. तो इसकी यूनिट क्या होती है? मीटर। इसको किसमें शो करते हैं? लैम्डा में। इसको किसमें शो करते हैं? लैम्डा में। ओके, और ये जो डिस्टेंस होती है it is the distance between two successive compression and rarefaction. देखिए अब यहाँ पे सुनिए, दो पॉइंट है ये, ये दो पॉइंट है। ओके, ये जैसे साउंड चला, ये दो पॉइंट है, इधर से शुरू हुआ, इधर से ख़त्म हो गया। तो इन दोनों पॉइंट को हम क्या बोलते हैं? ये कम डिस्प्लेसमेंट वाले पॉइंट, मतलब इनमें डिस्प्लेसमेंट क्या है? सबसे कम, इनको बोलते हैं हम कंप्रेशन। क्या बोलते हैं इनको हम? तो दो लगातार कंप्रेशन के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? वेवलेंथ। क्या बोलते हैं? वेवलेंथ। अब यदि वेव को आगे बढ़ा दो आप, <clears throat> ये देखिए, तो यदि आपने वेव को आगे बढ़ा दिया तो यहाँ से देखिए ये वेव शुरू यहाँ से और यहाँ पे एक वेव पूरी की पूरी ख़त्म हो गई। तो इनके बीच की दूरी को भी दो लगातार कंप्रेशन या दो लगातार रेयरफैक्शन, एक टर्म होता है कंप्रेशन, एक टर्म होता है रेयरफैक्शन, इनके बीच की डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं? वन वेवलेंथ। क्या बोलते हैं? One wavelength. So it is the distance between two consecutive consecutive compression and rarefaction, मतलब दो लगातार कंप्रेशन और दो लगातार रेयरफैक्शन की डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं? वन वेवलेंथ। ठीक है, तो अब ये है, इतना मैंने सारा का सारा बता दिया है। अब आप लोग एक बार पूरा ये जो इसके ऊपर शीट दी हुई है और इसको पूरा अच्छे से पढ़ो आप पहले, और इसके बाद इसमें कोई डाउट होता है तो पर्टिकुलरली उस पॉइंट को मेरे से पूछो कि सर ये वाला डाउट बताइए। Okay, done.